अस्सलाम वालेकुम। आगे नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं फिनोमेना को, जिसको हम नाम लेते हैं Immunization का, ठीक है। अब Immunization क्या चीज़ है, यानी कि बंदे के अंदर इम्यूनिटी को डेवलप करना। अब इससे के जो है तीन तरीके होते हैं कि पहले नंबर पे हम क्या करते हैं कि वीक पैथोजेंस जो हैं वो किसी पर्सन को लगाते हैं, वीक पैथोजेंस, ठीक है। उसके बाद ये प्रोसेस जो है ये डेड डेड पैथोजन से भी हम इसको अटेन कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि फॉरेन पार्टिकल या बैक्टीरिया वगैरह फुली डेड हों वो लगा के भी अटेन कर सकते हैं। तीसरा जो टॉक्सिन्स होते हैं, वायरस टॉक्सिन, उनके अगेंस्ट भी इम्यूनिटी हम गेन करते हैं बाय इंसर्टिंग इनएक्टिव टॉक्सिन्स, ठीक है। अब होता क्या है कि जो वीक पैथोजेंस हैं, इनके ऐसे पैथोजेंस लिए जाते हैं, उनको ऐसे कल्चर मीडियम में किसी भी बीमारी के बैक्टीरिया वगैरह ऐसे कल्चर मीडियम में उनको ग्रो करते हैं जिससे उनकी विरुलेंसी ख़त्म हो जाती है, वो बॉडी को हार्म करने के काबिल नहीं रहते। लेकिन उनके ऊपर जो एपिटोप है वो मौजूद होता है, जो आगे आगे जो आगे स्टिमुलेशन करता है एंटीबॉडी प्रोडक्शन की या टी सेल को स्टिमुलेट करता है, वो एपिटोप उनके ऊपर मौजूद होता है, जिसकी वजह से पर्सन के अंदर एंटीबॉडीज़ भी बनती हैं और जो रिएक्टिव टी सेल्स हैं वो भी बनते हैं। तो फ्यूचर में अगर इसी पैथोजन की वजह से अगर पर्सन जो इन्फेक्ट हो जाए तो ऑलरेडी उसके अंदर जो एंटीबॉडीज़ और टी सेल मौजूद होंगे तो वो उसको इम्यूनिटी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये वीक वीक पैथोजन से भी रिटेन किया जाता है, डेड पैथोजन से भी रिटेन किया जाता है क्योंकि उनके ऊपर एपिटॉप्स मौजूद होते हैं। इसी तरह टॉक्सिन जो है, बोटुलिनम टॉक्सिन है या टेटनस टॉक्सिन है, उनको भी इस तरह ट्रीट किया जाता है कि उनकी टॉक्सिसिटी ख़त्म हो जाती है लेकिन एपिटोप मौजूद होता है, जिसकी वजह से उनके अगेंस्ट भी इम्यूनिटी मिल जाती है। इसमें हम लोग नाम दे रहे हैं Immunization का। उसके बाद एक होती है पैसिव इम्यूनिटी, ठीक है। अब पैसिव इम्यूनिटी में क्या होता है कि एंटीबॉडीज़ और जो एक्टिवेटेड टी सेल हैं इनको बाहर से इंसर्ट किया जाता है पर्सन के अंदर, वो एनिमल सॉर्ट से भी अटेन किए जा सकते हैं, किसी दूसरे पर्सन से भी अटेन किए जा सकते हैं, ठीक है। तो एंटीबॉडीज़ जो हैं वो दो तीन वीक्स तक जो है पर्सन के अंदर एक्टिव रहती हैं। इसी तरह टी सेल्स अगर किसी ह्यूमन से अटेन किए गए हैं तो वो भी दो तीन वीक्स तक एक्टिव रहते हैं, और अगर किसी जानवर से अटेन किए गए हैं तो वो कुछ घंटों के बाद जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो इस तरह ये भी टेम्परेरीली इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है किसी भी पर्सन को, ठीक है। Immunization का बताया हुआ है उसके तीनों यहाँ पे मेथड जो बताए हुए हैं कि डेड ऑर्गेनिज्म दे सकते हैं। डेड ऑर्गेनिज्म से किस किस के लिए इम्यूनिटी डेवलप की जाती है, इसमें टाइफाइड फीवर है, वूपिंग कफ है और डिप्थीरिया है, ठीक है। उसके बाद टॉक्सिन के जरिए टेटनस टॉक्सिन के खिलाफ इम्यूनिटी डेवलप की जाती है, बोटो बोटुलिज्म के खिलाफ इम्यूनिटी डेवलप की जाती है एंड सो ऑन, ठीक है। उसके बाद जो वीक एटेन्यूएटेड जो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, उनके जरिए इम्यूनिटी डेवलप की जाती है पोलियो के खिलाफ, ठीक है, पोलियो के खिलाफ, मीजल्स के खिलाफ, उसके अलावा वेरियस वायरल डिजीज़ के खिलाफ। उसके बाद पैसिव इम्यूनिटी का सारा बताया गया, तो ये यहाँ से पढ़ लेना।
आगे नेक्स्ट हम एलर्जी को डील कर लेते हैं। तो एलर्जी को हम किस तरह डिफाइन करते हैं? एक स्पेसिफिक इम्यून रिस्पॉन्स जिसे डिस्ट्रेसिंग सिम्पटम प्रोड्यूस हो और body damage, tissue damage produce हो, इसे ऐसे इम्यून रिस्पॉन्स को हम नाम देते हैं एलर्जी का, ठीक है। अब एलर्जी टी सेल की वजह से भी हो सकती है, टी सेल मीडिएटेड एलर्जी भी हो सकती है और बी सेल की वजह से भी हो सकती है, B cell mediated allergy. B cell mediated allergy mainly I G E mediated allergy है, ठीक है, इम्यूनोग्लोबुलिन ई की वजह से, ठीक है। तो टी सेल की वजह से जो एलर्जी होती है ये डिलेड रिस्पॉन्स होता है इसका, ठीक है, ये दो तो दो तीन दिन में अपना रिस्पॉन्स शो करते हैं, जबकि आई जी ई वजह आई जी ई की वजह से जो एलर्जी होती है ये कुछ सेकंड्स में, फ्यू सेकंड्स के अंदर जो है इसका रिस्पॉन्स जो है आ जाता है। अब टी सेल की एलर्जी के एग्जांपल उन्होंने दी है पॉइजन आईवी की, ठीक है। अब ये अगर पॉइजन स्किन के ऊपर लगता लगा बार बार, ठीक है, तो पॉइजन तो बताते हुए इतना नुकसान नहीं देता, लेकिन क्या होता है कि टी सेल जो हैं इसके रिपीटेड एक्सपोजर की वजह से बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाते हैं, इसके अगेंस्ट उन्होंने काम करना होता है, तो वो टी सेल फिर स्किन में मूव करते हैं दो तीन दिनों में और जाके स्किन डैमेज प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। पॉइजन से जो डैमेज हुआ होता है उसकी निस्बत ज़्यादा डैमेज जो है टी सेल प्रोड्यूस कर देते हैं, तो ये है डिलेड इम्यूनिटी टी सेल की वजह से, ठीक है। अब बी सेल की वजह से इम्यूनिटी किस तरह प्रोड्यूस होती है, आ, आ, इस केस में क्या होता है कि एलर्जन एलर्जन इनके कोई भी ऐसा एजेंट जो एलर्जी की वजह बनता है उसको एलर्जन कहते हैं, जिसके अंदर पोलन ग्रेन्स आ गए हैं, डस्ट आ गई, ये ठीक है। उसके अलावा वेरियस जो इंसेक्ट्स की वजह से, इंसेक्ट के सिक्रेटेड केमिकल की वजह से वगैरह वगैरह, ये वेरियस types हैं एलर्जेंस की जी, ठीक है, जो एलर्जी प्रोड्यूस करते हैं। ड्रग से भी एलर्जी हो सकती है। अब क्या होता है कि सपोज के एक एलर्जन है, ठीक है, वो पर्सन के अंदर बॉडी के अंदर एंटर हुआ है एलर्जन है, ठीक है, उसने जाके यहाँ पे बी लिम्फोसाइट पड़ा हुआ है, इस बी लिम्फोसाइट को एक्टिवेट किया। बी लिम्फोसाइट एक्टिवेट होने के बाद क्या करता है, प्लाज्मा सेल बनाएगा, प्लाज्मा सेल आगे एंटीबॉडीज सिक्रेट करेंगे, ये एंटीबॉडीज़ इससे सिक्रेट होगी, कौन सी एंटीबॉडीज़, आई जी ई, ठीक है। अब यहाँ पे पड़ा हुआ है एक मास्ट सेल, ठीक है। अब ये एंटीबॉडीज हैं उस मास्ट सेल की सरफेस पे जाके बैठ जाती हैं, ठीक है। अब फर्स्ट टाइम जब एलर्जन एंटर हुआ तो उसके इसमें ऐसा हुआ, बी लिम्फोसाइट एक्टिव हुआ है, आई जी ई बनी, मास्ट सेल के साथ जाके जुड़ गई हैं। अब सेकंड टाइम वही एलर्जन आता है तो एलर्जन आके एंटीबॉडीज़ के साथ बाइंड करेगा, साथ बी लिम्फोसाइट को एक्टिवेट करके मज़ीद आई जी ई बनवाएगा, ठीक है। आई जी ई मज़ीद इंक्रीज़ होंगी, मज़ीद आई जी ई मास्ट सेल के साथ जुड़ेंगी और जो ऑलरेडी मास्ट सेल के साथ जुड़ी हुई हैं वो उस एलर्जन के साथ जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, अब जो मास्ट सेल है या बेसोफिल है उनकी मेम्ब्रेन के अंदर चेंजेस आएंगी, ठीक है, और इनसे रिलीज़ होंगे सब्सटेंसेस जिनके अंदर आ जाता है हिस्टामाइन, ठीक है, हिस्टामाइन आ जाता है। उसके बाद एनाफाइलैक्स और रिएक्टिंग सब्सटेंसेस ऑफ एनाफाइलैक्स आ जाता है, ठीक है, ब्रैडिकिनिन आ जाता है, ठीक है, सीरोटोनिन, उसके अलावा न्यूट्रोफिल की न्यूट्रोफिल कीमोटैक्टिक फैक्टर आ जाता है, इओसिनोफिल कीमोटैक्टिक फैक्टर आ जाता है, ठीक है। ये डिफरेंट सब्सटेंस रिलीज होते हैं। ये सब्सटेंसेस क्या करते हैं कि जाके कैपिलरीज की परमिबिलिटी को इंक्रीज़ कर देते हैं, ठीक है। पहले नंबर पे कैपिलरी परमिबिलिटी जो है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। ब्लड वेसल जो है वो ब्लड वेसल जो है उनकी डायलेशन हो जाती है, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि फ्लूइड जो है उस एरिया पे लीक आउट कर जाता है, न्यूट्रोफिल या इओसिनोफिल वहाँ पे मूव कर जाते हैं उस एरिया में, तो एलर्जी के सिम्पटम जो हैं वो प्रोड्यूस होती हैं। अब बुक पे आ जाए, यहाँ पे एलर्जी का यहाँ पे बताया, ठीक है, allergy cause by activated T cell, ठीक है। तो टी सेल का डिलेड जो इम्यून रिस्पॉन्स है उसके बारे में बताया गया, पॉइजन आइवी की एग्जांपल दे के, ठीक है। तो इसमें क्या कहा गया कि इसके हेल्पर टी लिम्फोसाइट और साइटोटॉक्सिक टी लिम्फोसाइट इसके एक्सपोजर से इंक्रीज होंगे, ठीक है। तो उसके बाद ये जो लिम्फोसाइट है ये खुद भी टिश्यू डैमेज करेंगे और बहुत ज़्यादा टॉक्सिक सब्सटेंसेस भी रिलीज़ करेंगे, जिसकी वजह से उन टॉक्सिक सब्सटेंसेस की वजह से मैक्रोफेज जो हैं वो भी एक्टिवेट हो जाएंगे, ठीक है। फिर टिश्यू पे मैक्रोफेजेस भी अटैक करेंगे तो काफ़ी टिश्यू डैमेज जो है वो प्रोड्यूस होगा। उसके बाद आ जाए आई जी ई की वजह से एलर्जी जो प्रोड्यूस होती है, इस एलर्जी को एटॉपिक एलर्जी भी कहते हैं, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि एलर्जन बॉडी के अंदर आया, आई जी ई बनी, ठीक है, वो मास्ट सेल के साथ जुड़ी, ठीक है, मास्ट सेल की सरफेस पे फिर जो रिएक्शन हुआ उससे सब्सटेंसेस रिलीज हुए जिनके अंदर हिस्टामाइन है, उसके बाद स्लो रिएक्टिंग सब्सटेंस है, एनाफाइलैक्स का प्रोटीएज है, ठीक है, इओसिनोफिल केमोटैक्टिक फैक्टर है, न्यूट्रोफिल केमोटैक्टिक फैक्टर है, हेपारिन है, प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर्स है, ये डिफरेंट फैक्टर जो है वहाँ पर रिलीज होते हैं, ठीक है, जो आगे एलर्जी का जो मैकेनिज्म है, इनके कैपिलरी परमिएबिलिटी इंक्रीज होती है, फ्लूइड एक्युमुलेट होता है, ये सारे प्रोसेस को आगे प्रोसीड करते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ एलर्जी की एग्जांपल दी हुई है जिसमें एनाफाइलैक्स आ जाता है, ठीक है। एनाफाइलैक्स अब क्या है कि अगर ब्लड स्ट्रीम के अंदर कोई एलर्जन जो है एंटर हो जाए वाइड मिकदार में, बहुत ज़्यादा तादाद में, या उसको इंजेक्ट किया जाए, तो ये क्या करता है, मास्ट सेल के साथ और बेसोफिल के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है। उससे वो सारा प्रोसेस होगा, कैपिलरी परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी, ठीक है, वेस्कुलर सिस्टम डायलेट हो जाएगा, उससे जो ब्लड है वो ब्लड से प्लाज्मा जो है बायो टिश्यूज़ के अंदर लीक आउट कर जाएगा, ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा, हार्ट तक जो ब्लड पहुंच रहा है वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से सर्कुलेटरी शॉक जो है वो डेवलप होगा, ठीक है। तो इस कंडीशन को मानते हैं एनाफाइलैक्स का। और इसमें अगर कोई रैपिड ट्रीटमेंट ना करे तो डेथ हो जाती है शॉक की वजह से। उसके बाद उर्टिकेरिया आ जाता है, ठीक है। इस केस में क्या होता है कि स्किन के अंदर एलर्जी प्रोड्यूस होती है और हिस्टामाइन उसी तरह रिलीज होता है, वैसोडाइलेशन होती है, ठीक है। उसकी वजह से स्किन के अंदर जो है छोटी छोटी स्वेलिंग सी बन जाती हैं जिनको हाइव्स कहते हैं। और इसका ट्रीटमेंट क्या है कि पहले अगर एक बंदा स्पेसिफिक एलर्जेंस के लिए सेंसिटिव है तो उसको एक्सपोजर से पहले अगर वो एंटी हिस्टामिन की कोई टैबलेट खा ले तो ये सिम्टम प्रोड्यूस नहीं होंगी। उसके बाद हे फीवर आ जाता है। हे फीवर जो है ये नोज़ के अंदर एलर्जी होती है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि नोज़ के अंदर वेस्कुलर डायलेशन हो जाती है, जिसकी वजह से capillary pressure, capillary permeability increase हो जाती है, फ्लूइड लीक आउट होता है नेजल कैविटी के अंदर, ठीक है। तो इस केस में भी क्या एंटी हिस्टामिन ड्रग्स जो है वो इसके ट्रीटमेंट में जो है वो यूज़ होती है, ठीक है। और उसके बाद अस्थमा है, तो अस्थमा के केस में भी सेम इसी तरह एलर्जी जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, एलर्जिक सिम्टम प्रोड्यूस होती हैं एलर्जन की वजह से, लेकिन इसका मेन जो फैक्टर है जो इसको प्रोड्यूस करता है अस्थमा के सिम्टम को वो एनाफाइलैक्स और रिएक्टिंग सब्सटेंस ऑफ एनाफाइलैक्स होता है, ठीक है। तो एनाफाइलैक्स है तो इसका मतलब है इस केस में एंटी हिस्टामिन ड्रग्स जो हैं वो वर्कआउट नहीं करती, इस केस में अपने ब्रोंकोडायलेटर जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर 35 जो है वो ख़त्म होता है। तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.